हमारे साथ हैं Dr.keiki R.Mehta, ये eye specialist है, Padmashree Award से भी इन्हें नवाजा गया है। आज सर लॉकडाउन है, covid19 है, देश में इतनी महामारी शुरू है, उसमें भी आप इतना बड़ा आपका क्लिनिक है, आपने अब स्टार्ट किए पेशेंटों की सेवा के लिए, आप आपकी लाइफ के बारे में नहीं सोच रहे। तो सर 78 कुछ क्रॉस हो गए आप सर, उसके बाद में भी सर आप खुद भी रिस्क लेके यहाँ पे बैठे हैं सर।
ये तो हमें करना पड़ता है ना, क्योंकि हमारे जो पेशेंट्स हैं वो अभी कब से उनके ऑपरेशंस हो चुके हैं, उनके तकलीफ़ रहती है, उनको, उनको लगता है कि मुझे कोई हो रहा है तो मैं कहाँ जाऊँ, इसलिए हमें दवाखाना चालू रखना पड़ता है। लेकिन ज़्यादा पूरा दिन नहीं रख रहे हैं आजकल, दिन में तीन चार घंटे चालू रखते हैं। जितने पेशेंट्स हैं उनको तो देखना चाहिए।
सर आप डीवाई पाटिल में प्रोफेसर भी हैं, तो क्या इस वक्त आप बाहर जा रहे हैं कि ये जो आपका प्राइवेट क्लिनिक है यहीं पे आप लोगों को चेक कर रहे हैं?
नहीं, प्राइवेट क्लिनिक में ही चेक कर रहे हैं, लेकिन जो इमरजेंसीज वगैरह हो तो बाहर जाते ही हैं। मैं साथ में ब्रीच कैंडी को भी अटैच्ड हूँ, तो वहाँ पे भी ज़रूरत होती है तो वहाँ जाते हैं। क्योंकि एक चीज़ ये है कि कोविड में आज तक ये हमने नहीं सोचा है कि आँख का भी प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि हमें दो चीज़ संभालनी होती है। एक तो आँख अपनी संभालनी होती है, क्योंकि इसमें लाली वगैरह हो जाए या सोजा हो जाए तो कोविड आँख के थ्रू भी जा सकता है। अभी तक लोगों ये सोच नहीं रहे। दूसरा कि कोविड के साथ में जब पूरे जिस्म में लाली सोजा वगैरह होता है, कभी-कभी आँख में सोजा भी आता है। इसलिए हमने यहाँ पे भी देखे हैं जो पेशेंट कभी-कभी जिनकी आँख में लाली आ गई है उनको टेस्ट करने के लिए भेजा, वहाँ पे कोविड पॉजिटिव निकले हैं।
सर ऐसा पता चला है कि लगभग कुछ थर्टी, तीस के करीब आपका जो स्टाफ है सर, तो उसमें से लगभग कुछ स्टाफ्स आपके कहीं दूर से भी आ रहे हैं, तो सर लगभग अभी कितने स्टाफ आ रहे हैं आपके?
अभी तो मेरे पास सिर्फ चौदह स्टाफ है, बाकी के जो स्टाफ है उनके घर चले गए हैं, अहमदाबाद गए हैं और जगह गए हैं। वो वहाँ अभी तक तो आ नहीं आ नहीं पा रहे हैं क्योंकि अभी तक ट्रेनें वगैरह चालू नहीं हुई है। ट्रेन चालू हो जाए फिर दवाखाना पूरे पूरे स्ट्रेंथ पर काम कर सकता है। अभी सिर्फ जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से सबको बुलाते हैं।
सर अभी अगर किसी का इमरजेंसी में ऑपरेशन वगैरह का अगर कुछ मामला हो तो सर उसमें ऑपरेशन वगैरह के क्या आप डेट्स दे रहे हैं अभी उनको?
अभी तो सिर्फ डेट ही दे सकते हैं क्योंकि थिएटर तो स्टार्ट नहीं हो सकता है इस कारण से, क्योंकि हमारे पास लड़के ही नहीं हैं। अभी कुछ इमरजेंसी हो तो हम नॉर्मली जनरल हॉस्पिटल में भेज देते हैं क्योंकि वहीं हैंडल कर रहे हैं आजकल।
सर जैसे कि कोई अगर वीआईपी patient इमरजेंसी में आपके पास आता है तो आपने सर आगे और ये दवाखाना आपका जो क्लिनिक है खुला रखना है कि आप अभी इसका कुछ टाइमिंग आपने एडजस्ट किए?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। इमरजेंसी में आ जाए तो उनको ब्रीच कैंडी में ले जाके उनको वहाँ कर सकते हैं, क्योंकि ब्रीच कैंडी में मेरा दवाखाना है वहाँ पे, इसलिए वहाँ इमरजेंसी में वहाँ हैंडल कर सकते हैं। लेकिन आजकल ब्रीच कैंडी में कोविड के काफ़ी पेशेंट्स हैं, इसलिए ज़रूरत नहीं हो तो नॉर्मल पेशेंट्स को वहाँ ले नहीं जाते हैं।
सर टाइमिंग क्या रखे अभी आपने यहाँ पे, आपका जो colaba में यहाँ पे क्लिनिक है अभी आप?
यहाँ पे सिर्फ बारह से चार, और कुछ ज़्यादा ज़रूरत हो तो बाद में भी देख लेते हैं, लेकिन आम तौर पे ये चार घंटे के लिए रखा है, क्योंकि फिर उनको वापस अपनी जगह पे भी जाना होता है। आजकल उन्होंने बंद कर दिया है ना सात, साढ़े सात, आठ बजे के बाद में, तो उसके पहले सबको घर घर को जाना चाहिए।
सर आप एक बहुत बड़े पैमाने पे आपका एक नाम लिया जाता है Dr.keiki R.Mehta eye specialist में इंडिया में, ये इंडिया के लिए गर्व की बात है। आप प्रोफेसर भी है, लेकिन सर आपकी फैमिली भी है, तो इस महामारी में coronavirus के covid19 में सर काफ़ी डॉक्टर्स है, 90% डॉक्टर्स है जो यंग डॉक्टर है। मेरे खुद के जो जानने वाले फ्रेंड्स हैं, मैंने देखा सर वो नहीं उतर रहे, आप इस एज में उतर रहे, आपकी फैमिली का भी ख्याल रख के नहीं, दूसरों की जो फैमिलीज आ रही है आप उन्हें चेकअप कर रहे, आप सर क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, उसमें कहने का तो कुछ नहीं है, सेवा तो करनी पड़ती है। जिन्होंने आपने ऑपरेशन किया उनको तो संभालना ही होता है। अपनी अपना तो जो होना सो तो होना ही है, जो कोविड लगना है लगेगा, लेकिन जितनी संभाल सकते हैं उतनी संभाल लेते हैं।
बहुत बड़ी बात है, तारीफ़ काबिल बात है कि 80 इयर्स होना है सर को, एक दो साल बाकी है, और उसमें ये यहाँ पे बैठना इस एज में हमारे भारत के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि इंडिया में ऐसे भी डॉक्टर्स हैं इतनी एज होने के बाद में आज वो ना अपना ख्याल रख रहे हैं। ये इनकी पूरी 3 फ्लोर की ये जो बिल्डिंग है इनकी, यहाँ पे ये खुद रहते भी हैं, इनकी फैमिलीज़ भी है, लेकिन एक तारीफ़ काबिल बात कही जाती है कि ऐसे डॉक्टर्स को लोग फरिश्ता कहते हैं, इसलिए कहते हैं कि ये लोग अपनी फैमिलीज़ के बारे में, एक फैमिलीज़ के बारे में नहीं सोचते, क्योंकि काफ़ी फैमिलीज़ आती है यहाँ पे इनके पास इलाज कराने के लिए, और उसमें तारीफ़ काबिल बात होती कि ये मना नहीं करते। आज अच्छे अच्छे डॉक्टर, काफ़ी डॉक्टर्स नहीं उतर रहे, उन्होंने जिस तरह से देश लॉकडाउन हो गया है वो खुद को भी लॉकडाउन कर लिए। उस लॉकडाउन में ऐसे डॉक्टर खुद बाहर निकलना, जिस तरह से इन्होंने बताया कि ब्रीच कैंडी में ये इमरजेंसी ऑपरेशंस करते, इनके यहाँ पे खुद ऑपरेशन भी होता है, वो लॉकडाउन के बाद शुरू करेंगे, लेकिन ये यहाँ पे खुद इमरजेंसी patient देख रहे हैं, टाइम दे रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। सर जो लोग, कुछ लोग बेमकसद विदाउट मेडिकल के लिए उतर रही हैं, उनके लिए आप स्टे होम के लिए कुछ कहना चाहेंगे सर?
सबको मास्क पहनना चाहिए, सबको संभालना चाहिए, सबको सोशल डिस्टेंसिंग करना चाहिए, सबको हाथ धोना चाहिए। जितने ज़रूरत ना हो तो बाहर ना निकले। मुझे तो ज़रूरत है इसलिए मैं बाहर निकल रहा हूँ, लेकिन ना निकले तो बेहतर है।
सर आपके पास आप पेशेंट के बहुत करीब रह रहे, इतने करीब रह रहे, आँख का जो मामला है, तो सर इसमें कोविड 19 के बेसिस पे आप पेशेंट के लिए क्या चेक करते हैं सर, कोई रिपोर्ट्स वगैरह?
नहीं, मैं अभी आजकल तो सिर्फ बाहर के साइड से जब पेशेंट आता है तो उनकी उनके टेम्परेचर चेक कर लेते हैं, उनका पूछ लेते हैं उनको कोई तकलीफ़ है कि नहीं है। नहीं हो तो फिर उनको देख लेते हैं, और तो कुछ नहीं कर सकते हैं अभी, क्योंकि जो ऑपरेशन नहीं करना हो तो फिर कोविड के चेक की कोई ज़रूरत नहीं होती है।
हमने यहाँ पे देखे कि पूरी तरह से यहाँ पे फैसिलिटीज़ है। जैसे ही आप दवा खाने में इनके यहाँ पे इंटर करेंगे, वहाँ पे सैनिटाइज रखा हुआ है। पूरी तरह से इनका जो हॉस्पिटल है या या क्लिनिक तो है, ये पूरा एक हॉस्पिटल ही है इनका। यहाँ पे पेशेंट एडमिट भी होते हैं, फिल वक्त तो लॉकडाउन है, लेकिन पूरी तरह से इनका हॉस्पिटल भी सैनिटाइज़ किया गया है। एक एक जो इनके वर्कर्स है यहाँ पे, जो भी है असिस्टेंट है, सब सैनिटाइज है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से इंतज़ाम इस कोविड 19 में रखना एक तारीफ़ काबिल बात है। महाराष्ट्र में मुंबई कर के लिए बहुत ही तारीफ़ काबिल बात है और हमारे लिए ऐसे डॉक्टर रहना यह हमारे लिए बहुत ही तारीफ़ तारीफ़ काबिल बात है। मुंबई से साजिद कुरैशी, एडिटर Supriya Times.